करन्या कुमारी से कश्मीर की राहुल गांधी की भारत चोड़ो यात्रा का आज आखरी दिन है श्रीनगर में आज यात्रा हो रही है जब यात्रा लाल चौक पर पहुँची तो राहुल गांधी ने थोड़ी देर पहले लाल चौक पर तिरंगा फैराया लाल चौक पर राहूल के कारेक्रम को लेकर कड़ी सुरक्षा देखने को मिली 7 सितंबर 2022 को करन्या कुमारी से यात्रा शुरू होई थी 14 राज्यों से होते हुए यात्रा अब कश्मीर तक पहुँची है जिसमे कई विपक्षी दलों का सवर्थन मिला है कल शेरे कश्मीर स्टेडियम में राहूल गांधी शक्ति प्रदर्शन करेंगे 23 विपक्षी दलों के नेताओं को एक मंच पर लाने की तयारी है कई पाच्यों के नेताओं को न्योता दिया गया है और उनको इस यात्रा में शामिल होने के लिए कहा गया है राहूल गांधी ने जब लाल चौक पर तिरंगा फैराया तो उसकी तस्वीरे आप देख रहे हैं इसके इलावा कई विरोधी पाची के नेताओं ने राहूल गांधी के साथ यात्रा में कदम से कदम मिलाया है कुछ दिन पहले हमें अमने उमर अब्दुल्ला को भी देखा इसके साथ साथ कई बड़े नेता राहूल गांधी के साथ शामिल हुए अगर आपका क्रेडिट स्कोर कम है तो बैंक लोन छोड़िए शादी के लिए लड़की भी नहीं मिलेगी क्रेडिट स्कोर इंप्रो करना है तो फ्रीडम अप को अभी डाउनलोड करो राहूल गांधी ने जब तिरंगा फैराया तो कश्मीर के लाल चोक पर वंदे मातरम गुझ उठा मंजूर मीर की ये रिपोर्ट देखे हम इस वक्त सरीनगर का इतिहास इक लाल चोक में माजूद है और मेरे पीछे आप कुलाग टावर की तस्वीरे देख सकते हैं राहूल गांधी जो है यहां पर पहुंच चुके है तिरंगा उन्होंने यहां पर फैराया है चारुन तरफ जहां तक आपकी नजर जाएगी आपको लोगों का एक बड़ा हुझूम यहां पर देखने को मिलेगा और इन में युआउं की भी एक अच्छी खासी तैदाद जो है वो देखी जा रही है आप देख सकते हैं यहां पर किस तरह का उत्सा और जोज जो है लोगों में इस भारत जोड़ा यात्रा को लेकर है यह तस्वीरे अपने आप में बयां करती है कि लोग जो है वो दरजोग यहां पर पोचे हुए है खासकर युआ जो है कश्मीर के हातों में मुबाइल फूल लेकर जो है वो राहुल गांदी की यहां पर तस्वीरे खेशते हुए नजर आएंगे आपको राहुल गांदी ने यहां पर लाल चोक पुलाक टावर के पास तिरंगा फैराया है और यह देख सकते हैं नारे बाजी यहां पर ओ रही है एक एथहासिक रैली के तोर पर जो है इस भारत जोडो यातरा को देखा जा रहा है हलांकि यह यातरा जो है आज कश्मीर में पूरी तरह से संपन होगी कल राहुल गांदी एक जन्सवा को संबोधित करेंगे हलांकि सुरक्षा के कड़े इंतिजामात किये गे हैं यह तस्वीर है आप देख सकते हैं चारुन तरफ से कि किस तरह का माहूल लाल चोक में देखा जा रहा है तरंगा लेराया जा रहा है और कॉंग्रेस पार्टी के जो जन्ने है वो भी यहाँ पर आपको चारुन तरफ से दिखाई देंगे इस रैली में करीबन तेरां दूसरी पुलिटिकल पार्टीयों का समर्थन जो है राहूल गांदी को कश्मीर में हासिल हुआ है बानेहल से लेकर सरीनगर तक की बात करें तो हर जगा पर राहूल गांदी का यहां पर सुआगत किया गया खासकर नैशनल कॉनफरेंस के उपदक्ष अमर अब्दिल्ला और जमू कश्मीर की पूरू मुकमंद्री मैबुबा मुफ्टी का भी जो है समर्थन जो है इस रैली में देखने को मिला है बारत जोड़ो यात्रा में और यह तस्वीर आप देख सकते हैं इसमें नैशनल कॉनफरेंस और पीडी पी के कारी करता भी जो है यहां पर माजूद है एक उनूखी तस्वीर जो है आज लाल चोक में देखी जा रही है राहूल गांदी यहां पर माजूद है और उनूने यहां पर तिरंगा जो है वो 136 दिन का सफर तैकर के राहूल गांधी की आत्राप श्रीनगर पहुंची है। कॉंग्रेस के सभी बड़े नेता इस्वक श्रीनगर में मौजूद हैं। लोगसभा में नेता विपक्ष अधीरंजन चौधरी ने कहा कि राहूल गांधी ने इतिहास रच दिया है। और बिना कॉंग्रेस के मोधी को हराना संभब नहीं है। सुनिए अधीरंजन चौधरी ने क्या कहा। लीडर ओफ ऑपोजिशन कॉंग्रेस पार्टी के लोगसभा में अधीरंजन चौधरी मरत आता है। अधा आज यात्रा का एक तरीके से समाथ हो जाएगा तक भी लम्मा पूंच रहा तरहा तरहा की बात बनाते बनाते अपना राज्डित करने वाले थे उनको जवान बन चुके हैं। तो राहूल गंदी की जात्रा की चलते सारे हिंदूस्तान में आम लोगों की एक नया सोच पाइदा हो चुके हैं। कि हिंदूस्तान की बारे में… अगर आपका क्रेडिट स्कोर कम है तो बैंक लोन छोड़िये शादी के लिए लड़की भी नहीं मिलेगी। क्रेडिट स्कोर इंप्रू करना है तो फ्रीडम अप को अभी डाउनलोड करो। करना है, पुलिटिकल ऐलाइंस का या पुलिटिकल एक तरीके से आपको लगता है। वो फलक्रम को मजबूती मिलेगी यहां से आप बन पाएंगे देखिए वो तो अलग बात है यह अलग हिस्सा है राहुल गांदी की सुरूख सी दीन से भी यह बोलते आ रहे हैं कि यह इसका साथ सियासत के ना जोरा जाए तो बेतर है और कॉंग्रेस पार्टी फलक्रम है यह सब जानते हैं क्योंकि बीपक्स बीपक्स को अगर देखा जाए इस लिहाज से कि बीपक्स क्या कर सकता है बीना कॉंग्रेस कुछ हो सकता है कॉंग्रेस पार्टी की जेब में आज तक भी 20-30 भोट 20-30 भोट कॉंग्रेस पार्टी की पक्स में है तो बीपक्स अगर लाम ब प्ले स्टोर या एप स्टोर पर